हम पढ़ने वाले हैं हर्याना जी के हर्याना जी के हम टॉपिक वाइस सीरीज को स्टार्ट कर रहे हैं टॉपिक वाइस करने के बाद हम करेंगे प्रिविएस यूर कोशन्स और साथ में आने वाले एक्जाम के लिए देखे कभी भी एक दिन में नहीं तैयारी होती आप सोचों कि 10-15 दिन पहले हम तैयारी स्टार्ट कर दें मेराथंस लगाएं और हमारा हो जाएगा तैयारी हमारी हो जाएगी ऐसा नहीं हो सकता है आपको regular study करनी ही करनी पड़ेगी और फिर करने वाले हैं वो है हर्याना परिच्चे है हर्याना का परिच्चे आज हम देखेंगे बिल्कुल शुरू से इंपोर्टेंट सारी चीजे जो एक्जाम में आ सकती है करने की कोशिश करेंगे अगर आपको इस सेशन की PDF चाहिए तो आज आप हमारे चैलीग्राम चैनल को जो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फोलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम आईडी है अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए जएगा वीडियो को लाइक कर दें और जादसे जादा शेयर भी कर दें ताकि सभी बच्चों के पास वीडियो पहुँच जए तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक हर्याना हर्याना की स्थापना कब हुई थी यानि कि हर्याना राज्जी के रूप में कब बना एक नवंबर 1966 को हर्याना बना था 1966 को हमारा हर्याना बना था जब हर्याना बना तो उस समय साथ जिले थे कितने जिले थे साथ जिले थे उनको याद करने की एक ट्रिक है घर जे के में जे के में देख लेते हैं कौन-कौन से थे वो साथ जिले सबसे पहले जी से बनता है आपका गुरू ग्राम एच से हिसार अमबाला आर से रहतक जीन्द के से करनाल और एम से महिंद्रगड देखिए कौन-कौन सा मैं आपको दिखा देती हूँ जीन्द हिसार आपका करनाल अमबाला गुरू ग्राम महिंद्रगड ये आपके बने हुए थे जिले एक रोह तक टोटल साथ जिले हर्याना की निर्मान के समय पे बने हुए थे आगे बात कर लेते हैं जब हर्याना बना ये मैं सम आपको बता रहे हूँ कब का जब एक नवंबर 1966 के समय के स्थिती बता रहे हूँ मैं आपको तब गाउं कितने थे एक नवंबर 1966 को कुल गाउं कितने थे तो कुल गाउं थे 2525 थे जन संख्या घनत्व कितना था जन संख्या घनत्व था आपका 227 साक्षर्ता अगर उस टाइम पर देखी जाए तो साक्षर्था थी 20 परसंट विधान सबा सीटे देख लेते हैं विधान सबा सीटे अभी का तो सभी को पता होगा कितनी विधान सबा सीटे हैं आप मुझे कमेंट करके बताएं अभी कितनी विधान सबा सीटे हैं उस टाइन पे थी चववन विधान सबा सीटे अगर लोग सबा सीट की बात करूँ मैं लोग सबा सीटे थी साथ अभी कितनी है दस है अच्छा ये जो आपकी विधान सबा सीटे थी चववन इन में से आरक ती दस आरक्षित थी आपसे कोशन पूछा जा सकता है कि एक नवंबर 1966 को जब आपका हर्याना बना तो उस समय पे कितनी आरक्षित सीटे थी तो कितनी थी क्या अंसर हो जाएगा दस आरक्षित सीटे थी प्रति व्यक्ति आए देख लेते हैं यानि कि हर व्यक्ति उस समय पे भी कितना कमा रहा था प्रति व्यक्ति आए आपकी थी 680 रूपे कितनी थी 680 रूपे एक छोटी सी जानकर थी आगे चलते हैं देखते हैं हर्याना का जो राजकिये पशु था क्या था राजकिये पशु यह आपको मैंने दिखाया है इमेज में राजकिये पशु वो तब काला हीरन क्या था काला हीरन यह दिखाई दे रहा है आपको काला हीरन जिसको हम इंगलिश में बोलते हैं black buck क्या बोलते हैं black buck इसकी थोड़ी information देख लेते हैं अगर मैं इसके जीवन काल की बात करूं काले हीरन के जीवन काल की अगर मैं बात करूं तो वो होता है 10 से 15 साल कितना होता है दस से पंदरा साथ ये जो काला हिरन है ब्लैक बक है ये कौन से संग से आता है अगर मैं इसके संग की बात करूँ तो संग है इसका रज्जु की क्या है रज्जु की इंपोर्टिंट है ये और इसका कुल क्या है कूल है इसका बोवीडी क्या है बोवीडी और इसकी जाती है ए सर्वी कैप्रा क्या है ए सर्वी कैप्रा अच्छे इसका गरब धारण जो काल होता है क्या होता है गरब धारण काल वो होता है 166 दिप का आगे चलते हैं हर्याना का जो राजकिये पक्षी ये क्या है हर्याना का राजकिये पक्षी क्या होता है ये काला तीतर क्या है ये काला तीतर जिसको हम अगर इसका विज्ञानिक नाम हम देखे काले तीतर का तो वो होता है ब्लैक फ्रेंको लिन इसको ब्लैक पर्ट्रेज के नाम से भी जाना जाता है अगर मैं इसका अन्य नाम देखू तो वो है ब्लैक पर्ट्रेज इसका जो जीवन काल है ब्लैक फ्रेंको लिन खाले तीतर का जीवन काल होता है 13 से 16 वर्ष का जीवन काल है इसका जो अकार है ब्लैक फ्रेंको लिन का वो होता है 33 से 66 cm कितना 33 से 66 cm जो इसकी पंक आपको दिखाई दे रहे हैं पंक इनकी चोड़ाई जो होती है वो 50 से 56 cm होती है क्या होती है पंकों की चोड़ाई होती है 50 से 56 cm अगर मैं इसकी कुछ आपको और विशेशता हैं बता दूँ तो यह 6 से 10 अंडे देता है जमीन में घोसला बना कर कितने 6 से 10 अंडे देते हैं यह जमीन में घोसला बना कर इनके सिर पर इनका सिर जो होता है वो काले रंगा होता है आपको दिख भी रहा होगा इनका सिर कैसा होता है काले रंगा और आख के नीचे सफेद रंग की धब्बे से पाए जाते हैं और यह जो गर्दन है यह लाल रंग की होती है कैसी होती है रेड कलर की गर्दन पाई जाती है जर्ण अबूब शहर में कहां अबूब शहर यहां पर अभ्यारण है और यह कहां पढ़ता है अबूब शहर सिरसा के अंदर कहां पढ़ता है सिरसा के अंदर पढ़ता है यहां सबसे ज्यादा कालती तर पाया जाता है चलते हैं आगे और कुछ इसके बारे में इन्फर्मिशन देख लेते हैं अगर मैं करू राजकिये खेल की बारी बात तो वो क्या है राजकिये खेल है कुष्टी हर्याणा का राजकिये पशू राजकिये व्रिक्ष जो है पीपल है राजकिये व्रिक्ष है पीपल और राजकिये फूल है कमल यह जो राजकिये फूल है यह आपसे गुरूब और राश्ट्रिये फूल है कभी गुलाब हूँ तो इध्यान दीजेगा राज की फूल जो है कमल है बात करूँ मैं सबसे जादा उगाया जाने वाला फूल राज्ये में सबसे जादा कौन सा फूल उगाया जाता है राज्ये में सरवादिक उगाया जाने वाला फूल वो क्या है गेलोडियस है क्या है गेलोडियस ग्लेडियोस सबसे ज़्यादा यह कहा उगया जाता है यह उगया जाता है परीदाबाद जिले में कहा परीदाबाद में अक्तुबर नमंबर इसकी खेती का समय है क्या है अक्तुबर नमंबर इसकी खेती का समय है चलते हैं आगे राजकिय भाषा की अगर मैं बात करूँ हर्याणा की हर्याणवी नहीं है राजकिय भाषा है हिंदी क्या है हिंदी राजकिय भाषा है कुल हर्याणा में कुल जो डाक घर है हर्याणा में डाक घरों की कुल संख्या किसकी डाक घरों की तो ओ है 2689 किती है 2689 आगे चलते हैं देखें मैंने आपको अभी बताया था कि हर्याणा में गठन के समय किसके समय गठन के समय गठन के समय हर्याणा में कितने जिले थे टोटल साथ जिले थे उन साथ जिलों में सबसे जो प्रथम गठित जिला था वो था जीद क्या था प्रतम गठित वो था जीन्द ये गठन के समय शेतरपल में सबसे छोटा जिला था सबसे छोटा जिला गठन के समय गठन के समय और सबसे बड़े जिले की बात करूँ वो था हिसार क्या था हिसार बहुत ज़्याद टुकडे हुए है हिसार के क्या था सबसे बड़ा सबसे बड़ा गठन के समय मुझे कमेंट में बताए अभी कौन सा है अभी प्रेजेंट में आपका सबसे बड़ा जिला कमेंट करें सबसे बड़ा जिला याँ मुझे कमेंट करके बताए ठीक है चलते हैं आगे हर्याणा का शित्रफल कितना है हर्याणा का जो शित्रफल है वो है चवालेज दोसो बारा वर्ग किलोमीटर किलोमीटर स्केर इसको हम बोल सकते हैं वर्ग किलो पीटर कितना शेत्रपल अरियाना का चवालिस दो सो बारा ऐसे इजी लिए याद हो जाएगा ये जो है हमारे देश के पडोसी देश बुटान के लगबग बराबर है किसके पूचा जा सकता है ये बुटान के लगबग बराबर हमारा पडोसी देश है ना बुटान उसके लगबग बराबर है अक्षानशी विस्तार हम देख लेते हैं हर्याना का हर्याना का अक्षानशी विस्तार हर्याणा का अक्षांशिय विस्तार है 27 डिग्री 49 मिनट से लेके 30 डिग्री 75 मिनट उत्री क्या है ये उत्री इस चीज का आप ध्यान रखेगा ये ये कन्फ्यूज कर देता है उत्री की जगे आपको पूर्वी दक्षणी पश्चुमी कुछ भी दे सकता है कर मैं हर्याणा के अक्षांशिय विस्तार की बात करूँ वो 27 डिग्री 49 मिनट से 30 डिग्री चत्र मिनट उत्री है अगर हर्याणा के मैं देशांत्रिय विस्तार की बात करूँ तो वो कितना है चुहतर डिगरी 28 मिनट से 87 डिगरी 36 मिनट पूरवी क्या है पूरवी ये तो आप कर लोगे याद 27, 34, 37 ये उतरी और पूरवी आप जरूर ध्यान रखेगा हर्याड़ा की कैपिटल क्या है हर्याड़ा की राजदानी क्या है चंडीगड है क्या है चंडिगर हर्याणा को जो शेत्रफल मैंने अब पता है 44-2012 ये हमारे भारत के 1.34% है इसके भारत का 1.34% है ये शेत्रफल में ठीक है अगर मैं बात करूँ हर्याणा की कर्क रेखा से कितनी दूरी पर स्थित है किसे हर्याणा कर्क रेखा से कितनी दूरी पर स्थित है कितनी दूरी पर स्थित है तो वो हो जाएगा आपका 444.52 किलो मीटर या फिर हम कह सकते हैं लग भग तीन सो मील कितना लग भग तीन सो मील अगर हर्याणा की मैं आकरती की बात करूं हर्याणा की जो आकरती है वो है विशम बाहू क्या है या फिर इसको हम कह सकते हैं चतुर भुजा कार क्या चतुर कार चार भुजाओं वाला या फिर इसको हम यह भी कह सकते हैं शट कोड़ ये पतंगाकार क्या शट कोड़ ये शट कोड़ ये पतंगाकार हर्याणा हमारे भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित है कहां स्थित है हर्याणा भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित है ये भी कुश्चन आ सकता है उत्तर पश्चिम में स्थित है आज के लिए इतना ही बाकी हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में अगर आपको वीडियो जरा भी पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दें आप और जादा से जादा शेयर कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर लें देखें यह आप इसको न स्पीड से करके भी देख सकते हैं क्योंकि जो बच्चे अभी स्टार्ट ही कर रहे हैं उनके लिए भी है यह तो जिनको पहले से आता उनका रिवीजन हो जाएगा बाकी अपना अच्छी से इसको देख लें नोट्स आप फोकस ओन स्टर्डी के च टेलिग्रम चैनल से ले लिए इसका पीडिएफ अगर आपको चाहिए है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थांक्यू सो मच